नमस्कार दोस्तों, बात करने जा रहा हूं एक मल्टी बैगर कंपनी के बारे में और कंपनी का नाम है Greenpanel Industries. जी हां दोस्तों, ये कंपनी पिछले एक साल में अपने इन्वेस्टर को जबरदस्त रिटर्न बना के दिया है। क्या ये परफॉर्मेंस आने वाले समय में भी इस कंपनी का जारी रहेगा दोस्तों, इसके ऊपर हमारा डिटेल आज इस वीडियो के माध्यम से चर्चा रहेगा और टोटल फोकस कंपनी के ग्रोथ आउटलुक के ऊपर हमारा रहने वाला है दोस्तों। पहले आइए कंपनी जो परफॉर्मेंस है इसके ऊपर थोड़ा सा पहले नजर डालते हैं, कंपनी के डिलीवरी परसेंटेज को देखते हैं, इसके बाद हम कंपनी के ग्रोथ आउटलुक के ऊपर जाएंगे। यहां पर बात करेंगे कंपनी के जो परफॉर्मेंस है, ये देखिए पिछले एक साल में पाँच सौ चौवन दशमलव सेवन सिक्स परसेंट की जबरदस्त कंपनी रिटर्न दे दिया है। ईयर टू डेट जनवरी से लेके अगस्त के बीच 96.51% है, जस्ट डबल करते हुए इन्वेस्टर की यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट है यहाँ पर नजर आ रहा है। और तीन महीने में पाँच दशमलव पाँच सात परसेंट का रिटर्न कंपनी दिया है। डिलीवरी क्या उठाया जा रहा है, किस टाइप का डिलीवरी है, ये देखिए एक महीने की एवरेज डिलीवरी की बात करेंगे 100% है। एक हफ्ते में देखिए 100% की एवरेज डिलीवरी और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 100% और देखिए सॉरी ये पिछले ट्रेडिंग सेशन में 100% है और लास्ट में देखिए 100% जबरदस्त तरीके से यहाँ पर कंपनी का शेयर्स में आपको डिलीवरी उठाया जा रहा है दोस्तों। नेक्स्ट बात करेंगे कंपनी के फ्यूचर आउटलुक और ग्रोथ आउटलुक के बारे में। क्या है इनका ग्रोथ यहाँ पर ड्राइवर, ये देखिए इंडस्ट्रीज ड्राइवर। जी हाँ दोस्तों, इंडस्ट्री में क्या डिमांड आने वाले समय में रहेगा, जी हाँ दोस्तों 100% रहने वाला है, क्योंकि rising demand from the real estate sector, real estate sector से डिमांड आ रहा है, तो ऐसे में ये कंपनी पीछे कैसे छूटेगा दोस्तों, इस कंपनी के प्रोडक्ट में भी डिमांड आने वाला है। इंक्रीजिंग अर्बनाइजेशन, ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है दोस्तों, चारों तरफ अर्बनाइज्ड हो रहा है और अर्बनाइजेशन में आपको इंक्रीमेंट होते हुए नजर आएगा। ऐसे में हर कोई अपना जो है दोस्तों घर को और जो भी घर की जो मटेरियल्स है ये आपको सजाने के लिए तैयार रहेगा दोस्तों और आराम से इसको यहाँ पर न्यू करता रहेगा। ऐसे में इसका डिमांड भी बढ़ेगा। Higher disposable incomes and growth middle class family, जी हाँ दोस्तों मिडिल क्लास फैमिली में भी ग्रोथ दिख रहा है और यहाँ पर लोगों का डिस्पोजेबल इनकम भी बढ़ते हुए जा रहा है। ऐसे में लोग घर खरीदेंगे तो यहाँ पर प्लाईवुड का डिमांड तो आएगा ही आएगा। Rule out of GST to facilitate faster shift of unorganized to branded products in the plywood space. लोग सब ब्रांडेड प्रोडक्ट की ओर ही जाएंगे। नेक्स्ट बात करें कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस कैसा रहने वाला है। ये इनका कहना है margin expected to improve post COVID nineteen from F Y twenty जी हाँ दोस्तों, फ्रॉम दो, 2022 से इनका मार्जिन में भी इंप्रूवमेंट दिखेगा। डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, कंपनी अपना डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को भी स्ट्रॉन्ग कर रहा है to increase the number of distributors and retailers going forward, इसके लिए भी काम कर रहा है। आईटी इनिशिएटिव्स, ये अपना जो आईटी डिपार्टमेंट को भी यहाँ पर तगड़ा करते हुए नजर आ रहा है दोस्तों। एसएपी में काम कर रहा है और implemented Microsoft C R M module, ये सी आर एम मॉड्यूल भी नया इंट्रोड्यूस अपने कंपनी में कर रहा है। Advertising and promotional, promotional spends, इसमें भी कंपनी नजर डाल रहा है। एडवर्टाइजमेंट में भी कुछ पैसा खर्चा करते हुए नजर आएगा, जिससे कि इस कंपनी का प्रोडक्ट में थोड़ा सा चारों तरफ एडवर्टाइज्ड हो। ऐसे में भी कंपनी यहाँ पर आने वाले समय में और भी यहाँ पर दोस्तों इसका सेल्स बढ़ेगा और इसमें सेल्स बढ़ने से इनका प्रॉफिट भी आएगा। नेक्स्ट बात करें प्रोडक्ट प्रोफाइल, ये अपना प्रोडक्ट प्रोफाइल को यहाँ पर एक्सपांड करते हुए दिख रहा है। देखिए, to improve mix of plywood through increase in mix of value added products like green defender, green gold prima and natural veneers. ये तमाम चीज़ों में कंपनी यहाँ पर अपना जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स है इसमें ये मिक्स कर रहा है। सबको अगर देखेंगे दोस्तों, ऐसे में ये नज, ये नजर आ रहा है कि कंपनी का आउटलुक बेहतरीन है, फ्यूचर आउटलुक जबरदस्त है दोस्तों, और आने वाले समय में भी ये बेहतरीन प्रदर्शन आपको करके दे सकता है। नेक्स्ट आते हैं कंपनी के ऊपर। कंपनी एक्चुअली दोस्तों है क्या और इनका बिजनेस क्या है, ये देखिए। बिजनेस सेगमेंट की अगर बात करेंगे, वुड बेसिस प्रोडक्ट्स बनाता है, जो कि हम अपने घर में दरवाजा के लिए, पलंग के लिए ये प्लाईवुड यूज करते हैं, और भी बहुत सारे चीजों में प्लाईवुड यूज होता है। Plywood and allied products like medium density fibre boards में ये कंपनी काम करता हुआ आपको दिखेगा। इंडस्ट्री पोटेंशियल की अगर बात करेंगे, स्ट्रॉन्ग इंडस्ट्री, इंडस्ट्री पोटेंशियल है। Plywood, plywood industry size is R S one eighty billion. जी हाँ दोस्तों, ये थोड़ा सा आंकड़ा पहले का है, बट यहाँ पर ये बढ़ के इंडस्ट्री साइज 190 बिलियन हो चुका है। एमडीएफ इंडस्ट्री साइज की अगर बात करेंगे, ये 19 बिलियन है। इसमें आप सोच सकते हैं कंपनी का कैसा स्कोप है आने वाले समय में। High income, solid construction, GST implementation and 100 smart cities in the pipeline are strong growth drivers. यहां पर गौर करने की वाली बात है, 100 स्मार्ट सिटीज। जी हाँ दोस्तों, मोदी जी का विजन है हर सिटी को स्मार्ट बनाना है और 100 स्मार्ट सिटीज आने वाले समय में तैयार होके रहेंगे। ऐसे में इस कंपनी भी पीछे नहीं हटेगा और पीछे नहीं जाएगा।
टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रीब्यूटर्स देखिए 1100, रिटेलर्स 5000 हैं, serviced by 5 branches for pan India distribution. Company के पास मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी देखिए one state of art manufacturing facility for plywoods है, 2 facilities for MDF, MDF largest in the country, और जो भी है ये कंट्री का लार्जेस्ट एमडीएफ मैन्युफैक्चरर है दोस्तों। नेक्स्ट आइए कंपनी के ऊपर नजर डालते हैं, कंपनी के फाइनेंशियल पैरामीटर को देखते हैं, कंपनी के जो नंबर्स है इसको यहां पर थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। सीधे चलेंगे दोस्तों मनी कंट्रोल वेबसाइट में। यहां पर देखिए कंपनी का ईयर वाइज परफॉर्मेंस कैसा रहा है। ये देखिए 2018 में कोई भी रेवेन्यू नहीं था, जीरो था। 2019 में पाँच फाइव हंड्रेड नाइनटी नाइन करोड़ का रेवेन्यू आया। 2020 में देखिए 876 करोड़ का, और 2021 में दोस्तों 1020 करोड़ का। जी हाँ दोस्तों, हम यहाँ पर कंपनी के जो परफॉर्मेंस है, रेवेन्यू परफॉर्मेंस है, इसको यहाँ पर ईयर वाइज देखेंगे, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे तो ऐसा हो सकता है कि कोई क्वार्टर खराब हो गया तो कंपनी यहाँ पर इसमें आपको डाउन दिखेगा, बट ऐसा नहीं है कि एक क्वार्टर खबर खराब हो गया तो कंपनी खराब हो गया। दोस्तों हम यहाँ पर लॉन्ग टर्म की बात कर रहे हैं, 5 साल 10 साल की बात यहाँ पर कंपनी को लेके कर रहे हैं, इसलिए हमारा फोकस ईयर वाइज परफॉर्मेंस कैसा है इसके ऊपर रहने वाला है। नेट प्रॉफिट देखिए कंपनी का 2021 में बढ़ के 68 करोड़ हो गया। 2020 में डाउन था, 14 करोड़ का सिर्फ नेट प्रॉफिट आया था। 2019 में 34 करोड़ है। अब देखिए धीरे धीरे कंपनी बढ़ता जा रहा है दोस्तों, 68 करोड़ का नेट प्रॉफिट यहां पर दर्ज किया है। बात करेंगे कंपनी के प्रमोट होल्डिंग के बारे में, शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में। ये देखिए 53.1% की होल्डिंग किनके पास है, प्रमोटर अपने पास रखते हैं, और थ्रू आउट द ईयर कोई भी चेंजेस प्रमोटर के होल्डिंग में दिखेगा नहीं दोस्तों। यहाँ पर देखिए कोई भी शेयर भी प्लेज होते हुए आपको प्रमोटर का नहीं दिखेगा। एफ आई क्या कर रहे हैं ये देखिए, यहाँ पर मार्च 2021 में ये देखिए इनके पास पहले था, दिसंबर 2020 में दस दशमलव सेवन वन परसेंट की पूरा बिकवाली कर दिए थे, 4.21% हो गया था। अब देखिए धीरे धीरे जून 2021 में 5.45 कर दिए हैं दोस्तों एफ I I. D I देखिए 18.68% की होल्डिंग है, ये थोड़ा सा यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग किए हैं इस क्वार्टर में जून 2021 में। बाकी जो भी है पब्लिक होल्ड करते हैं बाईस दशमलव सेवन एट परसेंट की। शेयर होल्डिंग पैटर्न वाइज भी जबरदस्त दिख रहा है, कोई भी खराबी इस कंपनी के ऊपर नजर नहीं आ रहा है। बात करेंगे कंपनी के balance sheet, total reserve and surplus कितना दिख रहा है आपको 761.19 करोड़ का, और ये reserve surplus year wise increase होते हुए आपको मिलेगा। लॉन्ग टर्म में कर्जा कितना है 356 करोड़ का, क्योंकि कंपनी एक्सपांड कर रहा है दोस्तों, इसलिए कर्जा तो थोड़ा बहुत बनता है। और शॉर्ट टर्म में देखिए 15 करोड़ का कर्जा आपको दिखेगा, ज्यादा नहीं है, 380 करोड़, 375, 380 करोड़ का कर्जा आपको कंपनी के पास अब मौजूद दिखेगा। दोस्तों बात करेंगे कैश एंड कैश इक्विवेलेंट कितना है, अपने हाथ में कुछ तो कैश रखना चाहिए कंपनी के पास। ये देखिए 71.58 करोड़ का कैश है। करंट कोई इन्वेस्टमेंट कंपनी अभी नहीं रख किया है। और टोटल एसेट देखिए यहाँ पर कंपनी का 1475 करोड़ का हो गया है। बैलेंस शीट वाइज भी ज़्यादा खराब नहीं है दोस्तों, ज़बरदस्त है। यहाँ पर देखेंगे तो कंपनी का बैलेंस शीट बेहतरीन बैलेंस शीट यहाँ पर कंपनी मेंटेन करके रखा है। नेक्स्ट करेंगे कंपनी के मार्केट शेयर। देखिए 26% प्लाईवुड सेगमेंट में इसका मार्केट शेयर आपको दिखेगा। रेवेन्यू कहाँ से आता है? प्लाईवुड एंड एलाइड प्रोडक्ट से टोटल 99.4% की रेवेन्यू आता है। डेंसिटी फाइबर बोर्ड से देखिए सिर्फ 0.6% की रेवेन्यू कंपनी जनरेट करते हुए आपको दिखेगा। इंडिया में से 94% रेवेन्यू और बाकी रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड देखिए 6% की रेवेन्यू कंपनी यहाँ पर कंपनी का आते हुए नजर आएगा दोस्तों। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे जो है यहाँ पर देखिए जो इनका मैनेजमेंट है, इनका मैनेजमेंट का क्या कहना है थोड़ा सा यहाँ पर देख लेते हैं। एक पैराग्राफ है, इसको पढ़ लेते हैं। Our emphasis on widening the distribution reach and focus on small towns and cities is yielding results both on volumes and reduction in working capital investment. We are optimistic on sustaining growth in future quarters. जी हाँ दोस्तों, ये, ये लेके ये जो है मिशन लेके कंपनी का मैनेजमेंट भी काम कर रहा है और ये एक्सपेक्टेशन लेके कंपनी आगे बढ़ रहा है। बाकी कंपनी ज़बरदस्त है, लॉन्ग टर्म के लिए आप बिल्कुल इस कंपनी के ऊपर इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं दोस्तों। बाकी दोस्तों रिसर्च करना और कंपनी के ऊपर पढ़ना बिल्कुल आपका है और डिसीजन भी आपका है, इन्वेस्टमेंट करना है या इसको छोड़ देना है दोस्तों, कंप्लीट डिसीजन आपका रहेगा। बस आज के लिए इतना था। वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद।